हेलो दोस्तों, आज के इस video में आप सभी का स्वागत है। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं Hero Glamour 125 के बारे में। मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से जानकारी दूंगा। जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकॉन दबाना ना भूले ताकि हमारी video की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो चलिए video शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके लुक के बारे में। तो दोस्तों, कुछ कॉस्मेटिक बदलाव भी किए गए हैं। Hero Glamour 125 में नए बॉडी ग्राफिक्स हैं जो कि चेकर ध्वज जैसा फिनिश फ्रेश वाइब जोड़ता है। हालांकि पूरी डिजाइन पुराने मॉडल से अपरिवर्तित है। और इसके कलर ऑप्शन की बात करें तो Hero Glamour को तीन पेंट स्कीमों taco blue black, sports red black और कैंडी ब्लेजिंग रेड मिलने वाला है। तो दोस्तों, बात करते हैं इसके फीचर्स के बारे में। तो इसमें एक नया digital instrument cluster, USB charging port और हीरो की i three S patented idle start and stop तकनीक से लैस है। नया कंसोल रियल टाइम Mileage, कम फ्यूल अलर्ट जैसी डिटेल्स दिखाता है। और दोस्तों, आपको बता देता हूं कि हीरो ने राइडर सीट की हाइट 8 मिलीमीटर कम कर दी है, जबकि पिलियन सीट की हाइट 17 मिलीमीटर कम कर दी गई है। दोस्तों, अब बात करें इसके इंजन के बारे तो अपडेटेड Hero Glamour में रेगुलर एक दो पाँच C C single cylinder air cooled engine का यूज किया गया है। वहीं इसमें B S V I stage दो के अनुरूप और ए ट्वेंटी फ्यूल के लिए तैयार है। और दोस्तों, यह बाइक आपको 7500 आरपीएम पर 10.68 एचपी का अधिकतम पावर आउटपुट और 6000 आरपीएम पर 10.6 Nm का पीक Torque जनरेट करके देता है। वहीं अगर बात करें Mileage की तो दोस्तों, दावा किया गया है कि i three S technology के कारण इसका Mileage तिरसठ किलोमीटर प्रति लीटर रहने वाला है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे। तो दोस्तों, आपको छियासी हजार एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, आपको हमारा यह video कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में अपना ओपिनियन जरूर बताएगा। फिलहाल के लिए इस video में इतना ही। Thank you for watching. अगर आप लोगों को video पसंद आया है तो video को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।